Tolerably का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tolerably का इस्तेमाल एडवर्ब के रूप में किया जाता है और जो चीज़ टॉलरेबल ढंग से की जाए उसे हम Tolerably कहते हैं, यानी कि ठीक ठाक, यूं ही, काम चलाऊ ढंग से या ठीक ठाक ढंग से। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह ठीक ठाक ढंग से पियानो बजाता है तो आप कहेंगे he plays the piano tolerably, he plays the piano tolerably. या अगर आप ये कहना चाहें कि सिस्टम काम चलाऊ ढंग से काम कर रहा है तो आप कहेंगे the system is working tolerably well, the system is working tolerably well.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।